और तमाम आरोपों में घिरी हुई भारतीय जनता पार्टी की सरकार आज बेहद कमजोर मोर्चे पर है। ऑपरेशन लोटस के जरिए उन बाईस विधायकों के इस्तीफे कराए गए। ग्वालियर और चंबल संभाग की जनता सिंधिया के उस विश्वासघात का बदला लेने जा रही है। कम से कम दो सौ घोटाले ऐसे थे जिसमें बीजेपी के कई नेता फंसे हुए हैं। तमाम भाजपा के नेताओं को जेल न जाना पड़े इसलिए वो साम दाम दंड भेद ये सारी कोशिशें कर रहे हैं। बिजनेस किया कि नरेंद्र सिंह तोमर के बेटे ने दस हजार करोड़ का बिजनेस किया है कनाडा। narendra modi ने rahul gandhi को मूर्खों का सरदार तक कहा कि narendra modi ओबीसी का मुखौटा लगा करके तो आए थे, लेकिन ओबीसी के लिए उन्होंने कुछ नहीं किया। दगाबाजी की उन्होंने ओबीसी समाज के साथ। दोस्तों नमस्कार, देश नीति के इस विशेष कार्यक्रम अब होगा न्याय में आपका स्वागत है। मैं हूं रविका। madhya pradesh में चुनाव प्रचार थम गया है, कल मतदान होना है। पहली अपील तो madhya pradesh के लोगों से कि वो घर से निकल करके मतदान करें, क्योंकि ये लोकतंत्र का उत्सव है। मतदाताओं के लिए, इस देश के नागरिकों के लिए उनके न्याय और सम्मान पाने का सबसे बड़ा माध्यम यही है। और भारत की संविधान सभा में डॉक्टर अंबेडकर से लेकर के पंडित नेहरू तक सबने इस उत्सव के लिए इस देश के समूचे लोगों को शामिल किया था। कोई भी ऐसा तबका नहीं था जो मताधिकार से वंचित रहा हो। भारत के लोकतंत्र और भारत की आजादी का सबसे खुशहाल पहलू यही है कि संविधान ने प्रत्येक नागरिक को मताधिकार प्रदान किया है। अब चर्चा madhya pradesh में हुए चुनाव प्रचार। दोस्तों, जिस तरह की भाषा बोली गई है, क्या जनता इसका जवाब देने वाली है? और madhya pradesh के जो नतीजे आएंगे उन नतीजों का प्रभाव लोकसभा चुनाव पर भी होगा। दरअसल भारतीय जनता पार्टी के अठारह साल की एंटी इनकम्बेंसी और तमाम आरोपों में घिरी हुई भारतीय जनता पार्टी की सरकार आज बेहद कमजोर मोर्चे पर है, क्योंकि madhya pradesh का अवाम ये जानता है कि ये चोरी की हुई सरकार है। rahul gandhi ने ये आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि दो हज़ार अठारह में madhya pradesh की जनता ने बदलाव के लिए वोट किया, कांग्रेस पार्टी की सरकार बनी थी, लेकिन पंद्रह सोलह महीने के भीतर ही ऑपरेशन लोटस के जरिए उन बाईस विधायकों के इस्तीफे कराए गए और ज्योतिरादित्य सिंधिया, जो rahul gandhi के बेहद करीबी, बेहद नजदीकी दोस्त माने जाते हैं, उन्होंने बगावत की। ये बगावत है या विश्वासघात? कल प्रियंका गांधी ने सिंधिया के गढ़ में जाकर के, उस ग्वालियर चंबल संभाग में जाकर के जनता से अपील की कि जो सिंधिया ने विश्वासघात किया है, आपके छाती पर जो वार किया है, जो खंजर घोंपा है, उसका बदला जनता को लेना चाहिए। क्या अब ग्वालियर और चंबल संभाग की जनता सिंधिया के उस विश्वासघात का बदला लेने जा रही है? मध्य प्रदेश में सिंधिया का जो इतिहास है, कल उसकी भी चर्चा की कि उन्होंने अपने परिवार के उस विश्वासघात को फिर से दोहराया। जी हां, प्रियंका गांधी बात कर रही थी अठारह सौ सत्तावन के पहले स्वाधीनता आंदोलन, जिसमें रानी लक्ष्मीबाई झांसी से ये उम्मीद लेकर के ग्वालियर की तरफ बढ़ती है कि उन्हें राजा सिंधिया बचाएंगे, लेकिन सिंधिया ने गद्दारी की और साथ दिया अंग्रेजों का, और वो पूरा स्वाधीनता आंदोलन असफल हुआ। वो क्रांति की मशाल बुझ गई और फिर उसके नब्बे साल के बाद जाकर के तमाम कुर्बानियों के बाद गांधी के अहिंसा और सत्याग्रह पर आधारित उस आंदोलन ने आजादी प्राप्त की और वहीं से मिला है वो मताधिकार जिसकी मैं चर्चा कर रहा हूं। rahul gandhi ने जो बात की कि ये चुराया हुआ सरकार है, ऑपरेशन लोटस के जरिए खरीदे गए हैं विधायक, बीजेपी ने कोई पलटवार नहीं किया। इसलिए नहीं किया क्योंकि उन्हें ये पता चल गया था कि rahul gandhi सही नब्ज पर चोट कर रहे हैं, सही नब्ज पर हाथ रख रहे हैं। आज जब भारतीय जनता पार्टी madhya pradesh में चुनाव मैदान में गई तो एक नहीं कई और आरोप उस पर लगे। व्यापम से लेकर के नल जल घोटाला तक एक लंबी फेहरिस्त, कम से कम दो सौ घोटाले ऐसे थे जिसमें बीजेपी के कई नेता फंसे हुए हैं। और अब कांग्रेस की सरकार अगर आती है तो सबसे बड़ा खतरा उनके लिए यही है कि जो ईडी, सीबीआई और इनकम टैक्स का डर केंद्र दिखाता है वो कहीं उल्टा ना हो जाए, तमाम भाजपा के नेताओं को जेल न जाना पड़े, इसलिए वो साम दाम दंड भेद ये सारी कोशिशें कर रहे हैं। तो दूसरी तरफ एक बहुत बड़ा आरोप लगा नरेंद्र सिंह तोमर के बेटे पर कि वो सैकड़ों करोड़ की सौदेबाजी कर रहे हैं। उन्होंने जिस तरह से madhya pradesh में बिजनेस किया भांग और गांजा का, वो दो वीडियो आए जिसमें कहीं वो सौ करोड़ की बात कर रहे हैं, कहीं पांच सौ करोड़ की बात कर रहे हैं। फिर एक तीसरा वीडियो उस व्यक्ति का आया जो ये दावा कर रहा है, जो ये आरोप लगा रहा है कि नरेंद्र सिंह तोमर के बेटे ने दस हजार करोड़ का बिजनेस किया है कनाडा। ये आरोप उसके हैं, देश नीति कतई इसकी पुष्टि नहीं करती और ये तभी पर्दाफाश होगा जब उसकी कोई जांच हो। ये भी हुआ कि नरेंद्र सिंह तोमर बड़े बेबस और लाचार तरीके से जनता के सामने आए। उन्होंने तो यहां तक कहा कि ये आरोप झूठे हैं, इसकी जांच होनी चाहिए। कितना हास्यास्पद है नरेंद्र सिंह तोमर का ये कहना, क्योंकि ई डी सी बी आई भी narendra modi के हाथ में है। madhya pradesh में भी शिवराज सिंह चौहान की सरकार थी अब तक, तो जांच कौन कराएगा? अगर सरकार बदली तो ऑब्वियस है कि वो जांच होगी। लेकिन सबसे ज्यादा उत्तेजना पैदा करने वाला, सबसे ज्यादा समस्याप्रद वो वाक्य रहा narendra modi का जो उन्होंने बैतूल में rahul gandhi के खिलाफ बोला। उन्होंने rahul gandhi पर उस वाक्य पर पलटवार करते हुए जिसमें उन्होंने कहा था कि जो नौजवान हैं उनके हाथ में जो मोबाइल है उसके पीछे लिखा होता है मेड इन चाइना, लेकिन हमारी ख्वाहिश ये है कि जब अगला सरकार बने और madhya pradesh में ही प्रोडक्शन हो और मोबाइल के पीछे लिखा हो मेड इन madhya pradesh, यानी रोजगार सृजन की बात rahul gandhi कर रहे थे। इससे चिढ़ करके narendra modi ने rahul gandhi को मूर्खों का सरदार तक कहा और कहा कि जो मेड इन चाइना लिखा हुआ है मोबाइल पर, rahul gandhi ये भूल रहे हैं कि मैन्युफैक्चरिंग के मामले में भारत दूसरे नंबर पर है, लेकिन भारत में सच्चाई ये है कि मोबाइल असेंबल्ड हो रहा है, जो उसके निर्माण कार्य है वो तो चाइना में हो रहा है। खैर ये अलग मसला है। तो जो narendra modi ने बोला उस पर rahul gandhi ने कोई टिप्पणी नहीं की, कोई पलटवार नहीं किया, किसी भी कांग्रेस पार्टी के नेता ने भी कोई तल्ख जवाब नहीं दिया। शायद मोदी जी को इसी की उम्मीद थी या इसी के लिए उन्होंने ये कहा था कि कांग्रेस पार्टी का कोई नेता हमको अपशब्द बोले तो फिर वो जनता के बीच में जाकर के ये कहें कर्नाटक की तरह के लोग, कांग्रेस पार्टी के नेता हमको किलो भर, पांच किलो ये गालियां देते हैं। हालांकि madhya pradesh में उन्होंने ये विक्टिम कार्ड खेला। उन्होंने कहा कि मुझे लोग गालियां दे रहे हैं, इस बार किलो की जगह वो गिनती में आए। लेकिन rahul gandhi ने छत्तीसगढ़ में इसका जवाब दिया और बड़ी सहजता के साथ, बड़ी शालीनता के साथ, बड़ी विनम्रता के साथ उन्होंने कहा कि लोग मुझे न जाने कैसे कैसे शब्दों से नवाज रहे हैं, लेकिन मैं उनकी चिंता नहीं करता। मुझे बल्कि खुशी है कि जो पलटवार किया गया है, जो शब्द इस्तेमाल हुए हैं, वो उस खींच के चलते हुए हैं क्योंकि दिक्कत हो रही है। तो इसका मतलब है कि मैं सही काम कर रहा हूं और यही उनके लिए संतोषजनक है। और मोदी जी की तकलीफ यही है कि मैं सही जगह बात कर रहा हूं। फिर उन्होंने उस ओबीसी की बात की कि narendra modi ओबीसी का मुखौटा लगा करके तो आए थे, लेकिन ओबीसी के लिए उन्होंने कुछ नहीं किया। दगाबाजी की उन्होंने ओबीसी समाज के साथ। न तो सेक्रेटरी लेवल के अधिकारी ओबीसी की जनसंख्या के बराबर है और ना ही madhya pradesh में वो अधिकारी ओबीसी के बराबर है। उन्होंने यहां तक कहा कि ओबीसी की पॉपुलेशन पचास फीसदी से ज्यादा है और इसलिए उसको आबादी के अनुपात में अधिकार और उसके जगह चाहिए। सेक्रेटरी लेवल के अधिकारियों में भी उतनी ही भागीदारी उनकी हो और बजट का एलोकेशन भी उन्हीं लोगों के हाथ में हो, ताकि वो अपने अधिकारों को लेकर के सचेत हो और चाहे शिक्षा का बजट हो, चाहे स्वास्थ्य का बजट हो, चाहे सड़क का बजट हो या कोई और बजट हो, उस बजट में जब तक वो लोग शामिल नहीं होंगे, एलोकेशन सही तरीके से नहीं होगा, सही न्याय नहीं होगा। जब ये बात rahul gandhi कह रहे हैं तो इसका प्रभाव madhya pradesh के उस ओबीसी समाज पर होना लाजमी है और यही मुश्किल है narendra modi की। narendra modi ने बड़ी बारीकी से ओबीसी समाज के भीतर भी अंतर्विरोध पैदा किया था, पिछड़ा और अति पिछड़ा में उस समाज को बांटा और फिर अपना चेहरा सामने किया कि वो ओबीसी समाज से आते हैं और इसलिए उनको वोट लोग दें। लोगों ने वोट भी दिया, इस उम्मीद में दिया कि ये ओबीसी समाज के हैं तो ओबीसी का भला करेंगे, लेकिन वो आरक्षण भी डाइल्यूट कर दिया गया, वो अधिकारी भी वहां नहीं है और ओबीसी के लिए कोई नीतियां भी नहीं, पूरे तरीके से उन्हें छला गया। और यही बात आज rahul gandhi कह रहे हैं, इसी से narendra modi की मुश्किलें बढ़ी हुई हैं। आदिवासियों को लेकर के भी rahul gandhi ने वो बात की कि जिन आदिवासियों को आर एस एस और बीजेपी वनवासी कहती है, वो चाहती है कि ये जंगलों में रहें और फिर जंगलों को अडानी को बेच दें। अडानी के हाथ में narendra modi का रिमोट कंट्रोल है।
और उन आदिवासियों को वो उस जंगल से निकाल करके उन्हें सड़क पर लाना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि ये शहर में जाकर के भीख मांगे या अमीरों के यहाँ झाड़ू झाड़ू पोछा करें। ये जो असमानता की खाई इस देश में बढ़ रही है, narendra modi ने सिर्फ और सिर्फ अडानी के लिए काम किया है। rahul gandhi कहते हैं कि हम वो काम करेंगे कि अगर अडानी एक रुपया, अगर narendra modi अडानी को एक रुपया देंगे तो हम एक रुपया गरीबों को देंगे। यानी narendra modi अडानी को लाखों करोड़ों रुपए लुटा चुके हैं। यही रुपए हम, यही बजट गरीबों को देंगे, गरीबों को मजबूत करेंगे, महिलाओं को मजबूत करेंगे, दलितों, पिछड़ों, आदिवासियों को मजबूत करेंगे और इससे ही इस देश का समावेशी विकास होगा। rahul gandhi ने एक तरह से पिच तैयार कर दी और madhya pradesh में जो नतीजे होंगे उनका असर तेलंगाना और राजस्थान पर भी होने वाला है। आज rahul gandhi पहुंच गए राजस्थान। राजस्थान में पहुंचते ही उनके दाएं बाएं सचिन पायलट और अशोक गहलोत दिखाई पड़े। जब पत्रकार ने यह पूछा कि क्या दोनों लोग साथ हैं, तो उन्होंने कहा कि साथ चल ही नहीं रहे हैं, बल्कि मजबूती के साथ एकजुट हैं, एक साथ हैं और हम राजस्थान में भी स्वीप करेंगे। और इसके बाद तेलंगाना की भी तैयारी है। अगर madhya pradesh के नतीजे कांग्रेस पार्टी के पक्ष में जाते हैं और उसका असर तेलंगाना राजस्थान में होता है तो डेफिनेटली इस सेमीफाइनल की अनुगूंज फाइनल लोकसभा चुनाव में भी सुनाई पड़ेगी। और जिस madhya pradesh की मैं बात कर रहा हूं, उनतीस लोकसभा की सीटें हैं। पिछले चुनाव में बीजेपी को अट्ठाईस लोकसभा सीटों पर जीत हासिल हुई थी, लेकिन इस बार परिस्थितियां ये नहीं होंगी। अगर सरकार कांग्रेस पार्टी की बनती है और जिस तरह से एंटी इनकम्बेंसी बीजेपी के खिलाफ है, इवन narendra modi का भी चेहरा अब काम नहीं कर पा रहा है, उनकी जो लोकप्रियता गिर रही है, उससे बीजेपी में ज्यादा परेशानी है। खुद आर एस एस के ऑर्गेनाइजर ने यह लिख करके कहा है कि narendra modi के अब चेहरे पर चुनाव नहीं जीते जा सकते, हिंदुत्व के एजेंडे पर भी चुनाव नहीं जीते जा सकते, अब कोई और स्ट्रेटजी बनानी होगी। लेकिन सच्चाई ये है कि बरास्ते नीतीश कुमार बिहार, जो rahul gandhi ने जाति जनगणना का मुद्दा उठाया है, ओ बी सी का जो सवाल उठाया है, उसने एक ऐसा नैरेटिव पैदा कर दिया है कि जिसके जाल में भारतीय जनता पार्टी फंस गई। उसका हिंदुत्व का एजेंडा अब कामयाब होते हुए नहीं दिख रहा है और यही वजह है कि narendra modi, अमित शाह बेहद परेशान है। तो देखना ये होगा कि आने वाले वक्त में ये जो नैरेटिव है, क्या ये स्थायी होने जा रहा है लोकसभा चुनाव तक, और madhya pradesh में वो जनता जिसने ये देखा कि एक प्रधानमंत्री एक प्रतिपक्ष के नेता को, जो राष्ट्रीय अध्यक्ष भी रहा पार्टी का, जो चार बार का सांसद है, उसको जिन अपशब्दों से नवाजा गया, क्या वो जनता अब उस पर भी पलटवार करेगी? कल देखना होगा कि madhya pradesh की जो वोटिंग पैटर्न है वो किस तरफ जा रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं फिर देश नीति पर ही किसी और खास मुद्दे पर। तब तक के लिए धन्यवाद।